नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो आज के इस वीडियो में हम jac Board weekly test के लिए Class 12 के geography paper के लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट objective और Subjective क्वेश्चंस को देखेंगे और ये क्वेश्चंस आपको Jharkhand Board weekly test में देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये हमारा चौथा वीडियो है, इससे पहले तीन वीडियो देख चुके हैं, weekly test के लिए तीन वीडियो देख चुके हैं। तीनों वीडियोज़ के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, लिंक डाला हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। एग्जाम देने से पहले तीनों वीडियोज़ को देख के जाना है, ये चौथा वीडियो है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि झूमिंग कृषि कहाँ की जाती है? झूमिंग कृषि कहाँ की जाती है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार या असम में? देखिए, झूम कृषि भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में अधिक प्रचलित है, जिसमें असम, मणिपुर, नागालैंड आदि राज्य शामिल है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर यहाँ पर असम हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो यहाँ पर ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर यहाँ पर उत्तर प्रदेश हो जाएगा। भारत के प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्य है उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, बिहार, याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर कौन सा होगा? भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश यहाँ पर भारत हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा, भारत। किस देश में संसाधन कम तथा विकास अधिक है? ऑप्शन में है भारत, रूस, जापान, लैटिन अमेरिका। तो सही उत्तर यहाँ पर जापान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। प्रमुख खरीफ फसलें निम्न में कौन सी है? क्वेश्चन नंबर फाइव की प्रमुख खरीफ फसलें निम्न में कौन सी है? देखिए, खरीफ फसलें, इन फसलों को जून जुलाई में बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में इसकी कटाई की जाती है। और इसके उदाहरण है चावल, कपास, मक्का, बाजरा, ज्वार आदि। तो यहाँ पर चावल भी है, मक्का भी है और कपास भी है, तो ये तीनों होंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी यानी कि इनमें सभी जो है ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। तीनों जो है खरीफ फसलें हैं, चावल, कपास, मक्का, तो इनमें सभी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या छः की प्रमुख रबी फसलें निम्न में कौन सी है? रबी फसलें ऑप्शन में है गेहूं, चना, सरसों, इनमें सभी। देखिए, रबी की कृषि फसलें शरद ऋतु के प्रारंभ में बोई जाती है और इसकी कटाई जो है फरवरी मार्च में की जाती है। इसकी बुआई जो है शरद ऋतु के प्रारंभ में की जाती है और इसकी कटाई फरवरी मार्च में की जाती है। इसके उदाहरण है गेहूं, चना, सरसों, जौ, आलू, ये सब। तो इनमें सभी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सात कि निम्नलिखित में कौन एक पेय फसल है? कौन एक पेय फसल है? कपास, जूट, चाय, इनमें सभी। तो पेय फसल यहाँ पर चाय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि निम्न में कौन खाद्य फसल है? ऑप्शन में है गेहूं, गन्ना, कॉफी, चुकंदर। तो यहाँ पर खाद्य फसल जो है गेहूं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ये गन्ना, कॉफ़ी, ये जो है पेय फसल है, तो ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा गेहूं। रबी फसल ऋतु की समय अवधि क्या है? रबी फसल ऋतु की समय अवधि क्या है? अक्टूबर से मार्च, ठीक है, अक्टूबर से मार्च ये रबी फसल की समय अवधि है, याद रखना। और अप्रैल से जून, यहाँ पर दिया हुआ है अप्रैल से जून जो है ये आपका जायद फसल हो जाएगा, और जून से सितंबर जो है ये आपका खरीफ फसल हो जाएगा। तीनों को याद रखिएगा। ये आपका खरीफ फसल है, ये आपका जायद है, और अक्टूबर से मार्च जो है आपका रबी है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर कौन सा होगा? अक्टूबर से मार्च हो जाएगा। चाय उत्पादन के लिए कितने तापमान की आवश्यकता होती है? चाय उत्पादन के लिए जो है 25 डिग्री से लेकर 30 डिग्री के बीच में। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। वर्तमान में याद रखिएगा, वर्तमान में भारत विश्व का चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश है, ठीक है। ये आपको याद रखना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं Subjective क्वेश्चंस को। चलिए अब कुछ Subjective क्वेश्चंस को देख लेते हैं। Subjective क्वेश्चंस को देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि हरित क्रांति क्या है? हरित क्रांति क्या है? तो इसका उत्तर जो है आपको इस प्रकार से लिखना है। जैव प्रौद्योगिक, आधुनिक संयंत्रों की सुविधा आदि में विकास के कारण कृषि उत्पादन में आश्चर्यजनक वृद्धि को हरित क्रांति की संज्ञा दी गई है। ये आपको लिखना है, जैव प्रौद्योगिक, आधुनिक संयंत्रों की सुविधा आदि में विकास के कारण कृषि उत्पादन में आश्चर्यजनक वृद्धि को हरित क्रांति की संज्ञा दी गई है। ये आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झूम कृषि से आप क्या समझते हैं? तो इस क्वेश्चन का उत्तर आपको इस प्रकार से लिखना है। आपको लिखना है कि यह एक आदम प्रकार की कृषि है जिसमें पहले वृक्षों तथा वनस्पतियों को काट कर उन्हें जला दिया जाता है, ठीक है। यह आदम प्रकार की कृषि है जिसमें पहले वृक्षों तथा वनस्पतियों को काट कर उन्हें जला दिया जाता है और साफ की गई भूमि को पुराने उपकरणों जैसे कि लकड़ी के हलों से जुताई करके बीज बो दिया जाता है। फसल पूर्णतः प्रकृति पर निर्भर होती है, उत्पादन बहुत ही कम होता है। झूम कृषि को स्थानांतरण कृषि भी कहा जाता है, ठीक है, ये आपको लिख देना है। नेक्स्ट है कि खरीफ फसल क्या है? वैसे फसल, खरीफ फसल वैसे फसल जो जून जुलाई में बोया जाता है, जून जुलाई में बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में इसकी कटाई की जाती है, खरीफ फसल कहते हैं। इसके उदाहरण आप लिख सकते हो, चावल, कपास, मक्का, बाजरा, ये सब लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है कि मिश्रित कृषि से आप क्या समझते हैं? मिश्रित कृषि से आप क्या समझते हैं? इस प्रकार की कृषि में खेतों का आकार मध्यम होता है। इसमें बोई जाने वाली फसलें जैसे कि गेहूं हो गया, जौ हो गया, राई हो गया, जई हो गया, मक्का हो गया, चारे की फसल एवं कंदमूल प्रमुख शामिल है। ये आपको लिखना है मिश्रित कृषि का उत्तर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किन्हीं दो प्रमुख पेय पदार्थ के नाम लिखें। किन्हीं दो प्रमुख पेय पदार्थ के नाम, तो चाय कॉफ़ी आपको लिख देना है। ये जो है दो प्रमुख पेय पेय खाद्य पदार्थ हैं, ठीक है, चाय और कॉफ़ी पेय पदार्थ है। काली मिट्टी, काली मिट्टी की विशेषता क्या है?
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि काली मिट्टी की विशेषता क्या है। देखिए काली मिट्टी की विशेषता आपको लिखना है कि इस मिट्टी में नमी सोखने की क्षमता अधिक होती है। दूसरा आपको लिखना है calcium carbonate, potash, magnesium carbonate तथा चूना इसके इसके मुख्य पोषक तत्व है। Calcium carbonate, potash, magnesium carbonate और चूना इसके मुख्य पोषक तत्व है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि महानगर क्या होते हैं, ये नगरीय संकुलों से किस प्रकार भिन्न होते हैं। देखिए 10 से 50 लाख जनसंख्या वाले नगरों को महानगर कहते हैं। 10 लाख से लेकर 50 लाख तक जनसंख्या वाले नगरों को महानगर कहते हैं। ये नगरीय संकुलों से भिन्न होते हैं। नगरीय संकुल में बहुसंख्यक महानगर और मेगा सम्मिलित होते हैं। इस प्रकार आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन का उत्तर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कस्बा किसे कहते हैं। कस्बा पचास हजार से अधिक लेकिन एक लाख से कम जनसंख्या वाले नगरीय क्षेत्र को कस्बे के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पचास हजार से अधिक लेकिन एक लाख से कम जनसंख्या वाले नगरीय क्षेत्र को कस्बे के नाम से जाना जाता है। ये देश के आंतरिक भाग में अवस्थित होते हैं और प्राय प्रशासनिक मुख्यालय, व्यापारिक केंद्र और धार्मिक महत्व के स्थान होते हैं। नेक्स्ट है कि ग्रामीण बस्ती का क्या अर्थ है। ग्रामीण बस्ती का क्या अर्थ है, तो इस क्वेश्चन का उत्तर आपको इस प्रकार से लिखना है कि ग्रामीण बस्ती अधिक निकटता से तथा प्रत्यक्ष रूप से भूमि से निकट संबंध रखती है। भूमि से निकट संबंध रखती है। यहाँ के निवासी अधिकतर प्राथमिक गतिविधियों में लगे होते हैं। इस प्रकार आपको लिखना है। नेक्स्ट है कि नगर किसे कहते हैं। नगर किसे कहते हैं? वे सभी स्थान जो जो या तो प्रशासनिक है अथवा जहां जनसंख्या कम से कम पाँच हज़ार है और जनघनत्व कम से कम चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। जनघनत्व कम से कम चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, नगर कहलाते हैं। नगर अत्यधिक नियोजित और बड़े आकार वाले होते हैं। यहाँ न्यायालय, शिक्षा संस्थाएं और प्रशासनिक कार्यालय होते हैं। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का उत्तर आपको लिखना है। तो ये था Class 12 के geography paper के लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट objective और Subjective क्वेश्चंस का सोल्यूशन। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।